बड़ी खबर सामने आ रही है, उससे आपको रूबरू करवाएंगे। बेहद अहम खबर हरियाणा से जुड़ी। जनता टीवी की खबर का एक बार फिर से बड़ा असर हुआ है। जनता टीवी की खबर का असर हुआ है। सोहना में पाइपलाइन टूटने की खबर दिखाई थी जनता टीवी ने। 24 घंटे के अंदर प्रशासन ने संज्ञान लिया। पाइपलाइन टूटने की खबर जनता टीवी ने दिखाई थी बड़ी प्रमुखता के साथ और पाइपलाइन टूटने से पुलिया में पानी भर गया था, जिस पर 24 घंटे के अंदर ही संज्ञान लिया गया है। पुलिया में भरे पानी को कराया गया साफ। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। 24 घंटे के अंदर प्रशासन ने लिया है संज्ञान। सोहना से इस वक्त की बेहद अहम खबर, जहां पर जनता टीवी की खबर का बड़ा असर हुआ है। पाइपलाइन टूटने से पुलिया में पानी भर गया था, जिसके कारण काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था लोगों को। प्रमुखता के साथ खबर दिखाई जनता टीवी ने, जिस पर 24 घंटे के अंदर ही प्रशासन ने संज्ञान लिया। बेहद अहम खबर, पाइपलाइन टूटने से पुलिया में पानी भर गया था। काफी परेशानियां यहां पर लोगों को झेलनी पड़ रही थी और पुलिया में इस भरे हुए पानी को साफ करवा दिया गया है। तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो है सफाई का काम चल रहा है। 24 घंटे के अंदर ही पुलिया में इस भरे पानी को साफ करवाया गया। जनता टीवी की खबर का बड़ा असर हुआ है। सोहना में पाइपलाइन टूटने की खबर दिखाई थी जनता टीवी ने, जिसके बाद 24 घंटे के अंदर ही प्रशासन ने इस पर संज्ञान लिया और पुलिया में भरे इस पानी को साफ करवाया गया। तो जनता टीवी आपकी ताकत, हम यूं ही नहीं कहते, बल्कि खबर का असर भी हुआ है और आप साफ तौर पर तस्वीरों में भी देख सकते हैं। सोहना के गांव धुनैला में ये पुलिया है जहां पर पानी भर गया था। स्कूल जाने में बच्चों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था और जनता टीवी ने इस खबर को बड़ी प्रमुखता के साथ दिखाया और प्रशासन ने 24 घंटे के अंदर ही इस पूरे मसले पर संज्ञान लिया और पाइपलाइन जो है उसको, जिसकी वजह से पानी भरा था, इस पानी को साफ भी करवाया गया। पुलिया में पानी भर गया था पाइपलाइन टूटने की वजह से, जिसकी वजह से लोगों को काफी परेशानियां झेलनी पड़ रही थी। स्कूल जाते समय बच्चों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। गांव धुनैला में ये समस्या थी, आपको बता दें, स्कूल जाने में बच्चों को परेशानी हो रही थी काफी, लेकिन प्रशासन ने इस पर संज्ञान लिया और पुलिया में भरे पानी को साफ करवाया गया। 24 घंटे के अंदर खबर का असर हुआ है, प्रशासन ने संज्ञान लिया इस पूरे मसले पर और पुलिया में भरे पानी को साफ करवाया गया।